Section number one sixty seven जो Criminal Procedure Code है उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट case law उसके रिगार्डिंग है, जिसमें हम डिस्कशन करने वाले हैं कि इस पर्टिकुलर case law में मेन क्या हेल्ड हुआ। And the case law is C B I versus Anupam J Kulkarni. ठीक है, जो case law है that is Supreme Court of India, Central Bureau of Investigation versus Anupam J Kulkarni nineteen ninety two. अब ये पूरी जजमेंट जो है इसमें जो मेन जो क्वेश्चन है जो रिलेटेड है that is regarding section number one sixty seven, person arrested and produced before magistrate, right, remand to police custody after initial fifteen days. और इस पर्टिकुलर case law में एडिशनल चीजें क्या हेल्ड हुई उनके बारे में हम बात कर रहे हैं। फाइन, तो दोस्तों एक बार आप case law को गो थ्रू कर सकते हैं, बट जो इसका क्रक्स है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन में या एक्चुअल प्रैक्टिस में अगर आप एडवोकेट हैं उसकी डिस्कशन करते हैं इस। ठीक है, सबसे पहला point, the magistrate under section one sixty seven sub section two, ठीक है, इस केस में क्या होगा, the magistrate under section one sixty seven sub section two can authorize the detention of the accused in such custody as he thinks fit, but it should not exceed fifteen days in the whole, right? तो इसकी जो प्रॉपर जो एप्लीकेशन है that is के जो पहले पंद्रह दिन है जब हम कस्टडी की बात करते हैं, that can be police custody और जुडिशियल कस्टडी। ठीक है, दूसरा जो पॉइंट है, there cannot be any detention in the police custody after the expiry of first fifteen days, even in the case where some more offences, either serious or otherwise, committed by him in the same transaction came to light at a later stage. ठीक है दोस्तों, अगर कोई भी ऑफेंस हुआ, हम सेम ट्रांजैक्शन की बात क्या करते हैं कि जो सीरीज है वो चलती जा रही है, ठीक है, बट अगर ऑफेंस एक दो हज़ार अठारह में हुआ, अगला ऑफेंस डेढ़ महीने बाद होता है, दो महीने बाद होता है या नेक्स्ट ईयर होता है, that is not the same transaction. ठीक है, हम सिंगल ऑफेंस की बात कर रहे हैं, अगर वो सेम ट्रांजैक्शन है तब हम कस्टडी क्या बोल रहे हैं कि in a single go maximum custody कितनी होगी, इनिशियल कस्टडी पंद्रह दिन, that can be police custody और जुडिशियल कस्टडी। जो उसके बाद है, जो हम इन टोटल सिक्सटी डेज या नाइंटी डेज बोलते हैं, that is only judicial custody. ठीक है, अब the period of ninety days और sixty days has to be computed from the date of detention as per the orders of the magistrate and not from the date of arrest. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, by the police. Consequently, the first period of fifteen days mentioned in section one sixty-seven subsection two has to be computed from the date of such detention, and after the expiry of the period of first fifteen days it should be only judicial custody. ठीक है, यहाँ पर साफ साफ क्लियर कर दिया कि जो फर्स्ट फिफ्टीन डेज हैं उसके बाद जितना भी पीरियड होगा that will be only judicial custody. ठीक है, अब जो फोर्थ पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने पहले भी बात की, जैसे सेकंड पॉइंट में रिगार्डिंग the same transaction. मान के चलिए दो ऑफेंसेस हैं, the occurrences constituting two different transaction give rise to two different cases and the exercise of power under section one sixty-seven subsection one and two should be in consonance with the object underlying the said provision in respect of each of those occurrences which constitute two different cases. But दोस्तों यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन है, अगर तो सिंगल ट्रांजैक्शन का चल रही है, ठीक है, तो फिफ्टीन डेज अगर एक बार खत्म हो गए that is police custody और जुडिशियल कस्टडी, हेंसफोर्थ उसके बाद वाला जो पार्ट है that has to be judicial custody. But अगर दो ट्रांजैक्शन है, मतलब दो ऑफेंसेस हैं, अब यहाँ पे पॉइंट क्या है, मान के चलो पुलिस ने एक बार किसी भी एक्स केस में इन्वेस्टिगेशन के लिए कस्टडी में लिया पर्सन को, ठीक है, और उसमें जो सेम ट्रांजैक्शन है, चाहे वो सेम ट्रांजैक्शन में बार बार ऑफेंसेस पता चल रहा है, अच्छा ये ऑफेंस भी हुआ, ये ऑफेंस भी हुआ, थर्ड भी हुआ, फोर्थ भी हुआ, बट ट्रांजैक्शन सेम है, then वो पंद्रह दिन की जो कस्टडी है इन अ सिंगल गो, ठीक है ना, अगर वो पुलिस है या जुडिशियल डिपेंड करता है, बट वो एक बार ही मिल सकती है पुलिस कस्टडी, ठीक है, एक बार मतलब जो मैक्सिमम इनिशियल फिफ्टीन डेज है। बट अगर दो ट्रांजैक्शंस हैं, यहाँ पे कहने का मतलब ये है, अगर आप पूरा जो जजमेंट रीड करते हैं, मान के चलो एक ऑफेंस है, ठीक है, सिंगल ट्रांजैक्शन है, कितने भी ट्रांजैक्शन है, एक ऑफेंस है, ठीक है, सेकंड ऑफेंस है, बट ट्रांजैक्शन सेम है। अगर कोई और ट्रांजैक्शन है, that means ये ऑफेंस कभी और हुआ और पुलिस को, चाहे आज की डेट में जुडिशियल कस्टडी है, आज की डेट में पुलिस के पास ऑफेंस नंबर ए में जुडिशियल कस्टडी है और मालूम पड़ता है कि इसी पर्सन ने क्या किया है, कोई और ऑफेंस किसी और ट्रांजैक्शन में किया है, उस केस में इन्वेस्टिगेशन के लिए हमें पर्सन को कस्टडी में लेना पड़ेगा। तो इस case law से क्लियर होता है, अगर ट्रांजैक्शन डिफरेंट है, that means चाहे आप कस्टडी में हो, जुडिशियल कस्टडी में, पुलिस फिर भी कोर्ट को बोल सकती है, मजिस्ट्रेट को बोल सकती है कि हमें कस्टडी चाहिए ऑफेंस नंबर टू के लिए, ठीक है, बट ट्रांजैक्शन डिफरेंट होनी चाहिए। तो ये चीज यहाँ पे क्या है, अलाउड है, ठीक है। क्या बोला गया है, each of those occurrences which constitute two different cases, that means अब जो पुलिस कस्टडी ली जाएगी यहाँ पे अलाउड है सेकंड ट्रांजैक्शन के लिए, जो कि ऑल टुगेदर कभी और की गई offence. Investigation in one specific case cannot be the same as in the other. पहले इन्वेस्टिगेशन की गई थी ऑफेंस नंबर वन के लिए, अब ट्रांजैक्शन डिफरेंट है, ठीक है, उस ट्रांजैक्शन का ऑफेंस है, तो इसमें पुलिस कस्टडी का जो टाइम पीरियड है that will be counted different. दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एडिशनल वीडियोस भी प्रोवाइड की गई हैं Criminal Procedure Code की, उनको भी चेक कीजिए। और साथ ही में जो ये पर्टिकुलर चैनल है, law की बहुत वीडियोस पोस्ट की जा चुकी हैं, almost three hundred plus. Additional videos के लिए आप बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जब भी नया वीडियो पोस्ट किया जाएगा आपको उनके रिगार्डिंग अपडेट मिल पाएगा साथ ही साथ। Thanks a lot for watching this video, stay tuned.